हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे chapter quadratic equations of class tenth ICSE from Selina concise book exercise 5A का फर्स्ट सम। तो चलिए शुरू करते हैं। Without solving comment upon the nature of roots of each of the following equation. मतलब कि आप इसको बिना सॉल्व किए हुए, बिना इसके रूट निकाले ये बताओ कि इसके जो रूट्स होंगे उसका नेचर क्या होएगा, रियल होएंगे, इक्वल होएंगे, अनइक्वल होएंगे, रैशनल इररैशनल क्या होएंगे, ये आपको बताना है। तो नेचर ऑफ रूट्स पे मैंने अलग से वीडियो डाल रखी है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, पहले उसे देखिए फिर इसे देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट सम से। सबसे पहले इक्वेशन लिखी, अब इसको आपको जनरल इक्वेशन के साथ कंपेयर करना है। जनरल इक्वेशन कौन सी होती है quadratic, a x square plus b x plus c is equal to zero. Compare करने का क्या मतलब है यहाँ पे कि ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी आपके पास सेवन, बी की माइनस नाइन, सी की कितनी आ जाएगी टू। अब अगर हमें बिना सॉल्व किए ये बताना है इसका नेचर, तो हमें यहाँ पे डिस्क्रिमिनेंट का फॉर्मूला लगाना है। डिस्क्रिमिनेंट का फॉर्मूला आपको याद रखना है, क्या होता है, b square minus four a c. अब बी यहाँ पे कितना आया था हमारा, माइनस नाइन का स्क्वायर माइनस फोर ए की वैल्यू सेवन, सी की वैल्यू टू। नाइन नाइन सा कितना आ गया आपके पास एट्टी वन। अब इन तीनों को अगर आप सॉल्व करोगे, फोर सेवन सा ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट टू सा फिफ्टी सिक्स, इन दोनों को माइनस किया आ गया आपके पास twenty five which is greater than zero. अब, अब आपको यहाँ पे देखना है कि अगर ये ग्रेटर देन जीरो आया है डिस्क्रिमिनेंट, तो हमने देखा था कि नेचर ऑफ रूट्स में अगर आपके पास डिस्क्रिमिनेंट ग्रेटर देन जीरो आता है तो जो रूट्स होते हैं वो रियल एंड अनइक्वल होते हैं। बट इसमें फर्दर दो सब केसेस थे कि अगर ये परफेक्ट स्क्वायर होता है तो रैशनल होता है, अगर परफेक्ट स्क्वायर नहीं है तो इररैशनल। अब यहाँ पे हमारे पास कितना आया twenty five, which is a perfect square. क्यों परफेक्ट स्क्वायर है? क्योंकि फाइव का स्क्वायर करने पर हमें ट्वेंटी फाइव मिल जाता है, तो ये एक परफेक्ट स्क्वायर है। तो फिर इसके रूट्स का नेचर होएगा वो क्या होएगा, रैशनल एंड अनइक्वल। तो यहाँ पे हम क्या लिख देंगे, therefore roots of quadratic equation are rational and unequal. ठीक है जी। नेक्स्ट वाला देखिए, इसमें भी सबसे पहले कंपेयर करेंगे, ए की वैल्यू कितनी आ गई सिक्स, बी की माइनस थर्टीन, सी की फोर। फिर से यहाँ पे हमने डिस्क्रिमिनेंट का फॉर्मूला लगाया था, तो यहाँ पे भी डिस्क्रिमिनेंट का लगाएंगे, b square minus four a c, b की वैल्यू कितनी माइनस थर्टीन का स्क्वायर माइनस फोर, ए की वैल्यू सिक्स, सी की वैल्यू फोर, थर्टीन का स्क्वायर वन सिक्सटी नाइन, इन तीनों को मल्टीप्लाई करोगे आपके पास आ जाएगा नाइन्टी सिक्स, माइनस की आ गया seventy three which is greater than zero. फिर से वही केस आया ग्रेटर देन जीरो वाला, बट यहाँ पे हमें देखना है कि ये एक परफेक्ट स्क्वायर है कि नहीं है। ये एक परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, ऐसा कोई नंबर नहीं है जिसको आप स्क्वायर करो आपके पास सेवेंटी थ्री आ जाए। तो जो परफेक्ट स्क्वायर नहीं होता वो क्या होता है, इररैशनल एंड अनइक्वल। तो यहाँ पे क्या लिख देंगे, therefore roots are irrational and unequal. Third वाला देखिए, थर्ड वाले में हमें क्या स्टेटमेंट दी गई है, इसमें भी हमें जो इक्वेशन दी गई है सबसे पहले उसमें से हम ए बी और सी निकाल लेंगे। ए बी सी आ गया, फिर डिस्क्रिमिनेंट का फॉर्मूला लगाया, discriminant b square minus four a c, यहाँ पे वैल्यू पुट की, इनको सॉल्व करके आ गया आपके पास जीरो। अब जब आपका आंसर जीरो आता है तो जो Nature of Roots होता है वो रियल एंड इक्वल होते हैं, ठीक है जी। तो यहाँ पे हम क्या लिख देंगे, therefore roots are real and equal. Next वाला सम देखिए, यहाँ पे भी ए बी सी की वैल्यू निकाली, b square minus four a c find out किया हमने। अब यहाँ पे थोड़ा ध्यान से देखना कि जब आप टू का स्क्वायर करोगे वो आ जाएगा फोर, अंडर रूट थ्री का स्क्वायर क्या होता है three, under root three into under root three कितना जाता है आपके पास थ्री, तो फोर थ्री जा कितना आ गया आपके पास फिर twelve, minus minus plus four nine जा थर्टी सिक्स, ऐड किया गया forty eight which is also greater than zero. अब यहाँ पे भी चेक करना है कि ये एक परफेक्ट स्क्वायर है या नहीं है, तो इसको देखेंगे ये एक परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, तो हम यहाँ पे फिर क्या लिख देंगे, देखो roots are irrational and unequal. वो आपको टेबल जो है वो अच्छे से याद कर लेना है कि कब कब क्या क्या नेचर आता है। अब अगले वाला देखिए, ये एक जनरल स्टेटमेंट है, मतलब कि इसमें नंबर नहीं है वन टू थ्री, एबीसी की फॉर्म में दिया हुआ है, तो इसको आपको ध्यान से सॉल्व करना है। सबसे पहले एबीसी की वैल्यू निकाली, ए यहाँ पे कितना आ गया वन, बी कितना आ गया माइनस ए, सी कितना आ गया माइनस बी का स्क्वायर। अब डिस्क्रिमिनेंट का फॉर्मूला लगाना है, b square minus four a c, b की वैल्यू कितनी माइनस ए का स्क्वायर माइनस फोर, ए की वैल्यू वन, सी की वैल्यू माइनस बी का स्क्वायर। अब ए का स्क्वायर किया, नेगेटिव का स्क्वायर कितना आ जाएगा पॉजिटिव, माइनस माइनस प्लस, इन तीनों को मल्टीप्लाई करोगे तो आपके पास आ जाएगा फोर बी स्क्वायर। अब यहाँ पे आपको चेक करना है कि ये पॉजिटिव है या नेगेटिव है या इक्वल टू जीरो है, क्योंकि ये जनरल नंबर है, तो आपको क्या करना है, इसको ध्यान से देखना है। ए का square, square of a number is always positive, ये पॉजिटिव आ जाएगा। बी का स्क्वायर ये भी पॉजिटिव है, पॉजिटिव को पॉजिटिव के साथ मल्टीप्लाई करोगे तो पॉजिटिव आएगा। अब ये दोनों नंबर पॉजिटिव हैं, अगर इन दोनों को ऐड करोगे तो ऐड करने पर भी क्या आएगा, पॉजिटिव नंबर ही आएगा, that means greater than zero ही आएगा। अब जब हम ग्रेटर देन जीरो देख लेते हैं तो फिर हम देखते हैं कि ये एक परफेक्ट स्क्वायर है कि नहीं है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ए स्क्वायर और बी स्क्वायर तो बन रहा है, पर टू ए बी नहीं आ रहा कि जो यहाँ पे होल स्क्वायर बन जाए, तो ये फिर परफेक्ट स्क्वायर नहीं है। अगर परफेक्ट स्क्वायर नहीं होता तो क्या होता है, इररेशनल एंड अनइक्वल। अगले वाला सम देखिए, यहाँ पे भी हमने ए बी सी की वैल्यू निकाली, फिर से डिस्क्रिमिनेंट का फॉर्मूला लगाया। अब यहाँ पे सॉल्व करने के बाद हमारे पास नेगेटिव नंबर आया which is less than zero. जब भी हमारे पास लेस देन जीरो आता है तो उस केस में क्या होता है, रूट्स क्या होते हैं, इमेजिनरी, या आप क्या, क्या कह सकते हो, अनरियल। एक तो हो गया रियल, जो रियल का उल्टा है वो इमेजिनरी या अनरियल। तो यहाँ पे आप क्या लिख दोगे, देयरफॉर रूट्स जो होंगे आर नॉट रियल. ठीक है जी, ये था आपका सारा sum. If you like this video please hit the like button and subscribe to my channel, और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालूं आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल जाए।